Ram Mandir में लगेगा 2400 किलो वजन का घंटा, एटा में बनकर हुआ तैयार, कीमत जानकर रह जाएंगे दंग। घंटा अष्टधातु का है जिसमें पीतल, कांस्य, तांबा, एल्युमिनियम, लोहा, स्वर्ण, चांदी और जस्ता शामिल हैं। एक निश्चित मात्रा में इन अष्टधातुओं का उपयोग किया गया है। 2400 किलो का घंटा बनने में 21 दिन लगे। पीतल पिघलाकर सांचे में डालने का काम एक दिन में हुआ। 20 दिन अंतिम स्पर्श देने में लग गए। इस काम में 70 श्रमिक लगे। घुंघरू की नगरी एटा के जलेसर में Ayodhya स्थित श्रीराम मंदिर के लिए बनाया गया घंटा सोमवार को Ayodhya भेजा जाएगा। 2400 किलो वजन का घंटा अष्टधातु से निर्मित है। रविवार को इसका पूजन किया गया। सावित्री ट्रेडर्स के मालिक आदित्य मित्तल और प्रशांत मित्तल द्वारा बनवाए गए घंटे की लागत 25 लाख रुपए आई है। Ram Mandir Ram Mandir में लगेगा 2400 किलो वजन का घंटा, एटा में बनकर हुआ तैयार, कीमत जानकर रह जाएंगे दंग। घंटा अष्टधातु का है जिसमें पीतल, कांस्य, तांबा, एल्युमिनियम, लोहा, स्वर्ण, चांदी और जस्ता शामिल हैं। एक निश्चित मात्रा में इन अष्टधातुओं का उपयोग किया गया है। 2400 किलो का घंटा बनने में 21 दिन लगे। पीतल पिघलाकर सांचे में डालने का काम एक दिन में हुआ। 20 दिन अंतिम स्पर्श देने में लग गए। इस काम में 70 श्रमिक लगे। Ram Mandir में लगेगा 2400 किलो वजन का घंटा, एटा में बनकर हुआ तैयार, कीमत जानकर रह जाएंगे दंग। Ram Mandir Ram Mandir में लगेगा 2400 किलो वजन का घंटा। जागरण संवाददाता, एटा। घुंघरू की नगरी एटा के जलेसर में Ayodhya स्थित श्री Ram Mandir के लिए बनाया गया घंटा सोमवार को Ayodhya भेजा जाएगा। 2400 किलो वजन का घंटा अष्टधातु से निर्मित है। रविवार को इसका पूजन किया गया। सावित्री ट्रेडर्स के मालिक आदित्य मित्तल और प्रशांत मित्तल द्वारा बनवाए गए घंटे की लागत 25 लाख रुपए आई है। घंटा भेजने के लिए तैयार कराया रथ। पूर्व में पालिका अध्यक्ष विकास मित्तल ने श्री Ram Mandir में जलेसर में बने घंटे को लगवाने की पहल की थी। उनके निधन के बाद स्वजन ने इस काम को पूरा किया। आदित्य मित्तल ने बताया कि Ayodhya तक घंटा पहुंचाने के लिए रथ तैयार कराया गया है। सोमवार सुबह 9 बजे कार्यक्रम होगा। उप्र के वन एवं पर्यावरण राज्य मंत्री के पी मलिक शोभायात्रा के साथ रथ को रवाना करेंगे। 9 जनवरी को दोपहर 2 बजे श्रीराम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र के महामंत्री चंपत राय को ये घंटा सौंपा जाएगा। अष्टधातु से निर्मित है घंटा। घंटा अष्टधातु का है जिसमें पीतल, कांस्य, तांबा, एल्युमिनियम, लोहा, स्वर्ण, चांदी और जस्ता शामिल हैं।
एक निश्चित मात्रा में इन अष्टधातुओं का उपयोग किया गया है। 2400 किलो का घंटा बनने में 21 दिन लगे। पीतल पिघलाकर सांचे में डालने का काम एक दिन में हुआ। 20 दिन अंतिम स्पर्श देने में लग गए। इस काम में 70 श्रमिक लगे। ऐसा दावा किया जा रहा है कि मंदिरों में लगे घंटों में ये देश का सबसे बड़ा घंटा होगा, जिसके निर्माण में लागत 25 लाख रुपए आई है और 400 कर्मचारी इस घंटे को बनाने में लगे। पिछले एक साल से Ayodhya के Ram Mandir के लिए जलेसर के मित्तल फैक्ट्री में ये घंटा तैयार हो रहा था। 21 किलो के घंटे को बनाने में कारीगर दिन रात काम में लगे हुए थे। अष्टधातु के इस घंटे को फिलहाल दिसंबर के महीने के अंत तक Ayodhya के Ram Mandir पहुंचा दिया जाएगा।